वन का स्क्वायर। अब दोस्तों फाइनली आपको इसको सॉल्व करना है, तो किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे अगर आपको इसे सॉल्व करना है प्लस जेड क्यूब और माइनस फोर, ये फोर वहां पे जाएगा तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पे हमने लिख दिया। दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम वेक्टर डिफरेंशिएशन में लेक्चर नंबर सेकंड लेकर आए हैं और लेक्चर नंबर सेकंड में दोस्तों हम एंगल बिटवीन नॉर्मल्स मतलब एंगल बिटवीन टू सरफेसेस हम देखने वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने ये वाला पार्ट आपको इसके पहले वाले लेक्चर्स में बता दिया था, ये वाला पार्ट मैंने ऑलरेडी आपको बताया था कि ग्रेडियंट क्या होता है दोस्तों, सब कुछ मैंने आपको बताया था। Then इसके बाद मैंने ये भी आपको बताया था कि डायरेक्शनल डेरिवेटिव से रिलेटेड हमने बहुत सारे क्वेश्चंस भी सॉल्व किए थे। एंड दोस्तों इसके बाद हमने आपको आ, हाँ ये सब क्वेश्चंस अभी हम सॉल्व करने वाले हैं। तो ये सब चीजें हमने इसके पहले के लेक्चर्स में दोस्तों कवर किया था। अब चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, find the angle between the surfaces. और यहाँ पे दोस्तों हमें कुछ दिया हुआ है। अब यहाँ पे हमें पहला ये दिया है इन्होंने, और फिर हमें दोस्तों इन्होंने ये दिया है और एट समथिंग बोला है। या कभी कभार हो सकता है कि वो एक ही दे और आपको दो पॉइंट्स दे, तो आपको एक पॉइंट से एक पार्ट निकालना है, दूसरे पॉइंट से दूसरा पार्ट निकालना है, वैसे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने दो पार्ट दिया और यहाँ पे समथिंग ये दिया है। अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे, आपको तो सबसे पहले पता है दोस्तों, पहले वाले को हम फाइव लेंगे। यहाँ पे क्या है दोस्तों, एक्स है, लॉग जेड है, प्लस वन है, माइनस वाई स्क्वायर है, इक्वल टू जीरो है। उस साइड कुछ नहीं है, अगर कुछ रहा तो इस साइड लेकर आएंगे। और दोस्तों वैसे ही सेम आप यहाँ पे सेम यहाँ पे इस वाले पार्ट को भी आप कुछ भी कंसिडर कर सकते हो। समझो मैंने इस वाले पार्ट को मैंने ये कंसिडर किया, कोई भी सिंबल आप ले सकते हो, एक्स स्क्वायर वाई प्लस यहाँ पे क्या है दोस्तों जेड है, और ये टू यहाँ पे आएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों माइनस टू। अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है ये लेने से तो आप यहाँ पे इसको यू भी ले सकते हो। देखो मैं इसे v ले ले रहा हूँ और इसे मैं क्या ले ले रहा हूँ दोस्तों u। आप ऐसे भी कंसिडर कर सकते हो। अब हमने कंसिडर कर लिया। अब कंसिडर करने के बाद दोस्तों हमें एंगल्स फाइंड आउट करना है। देखते हैं कैसे एंगल्स निकालना है। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले आपने इसके पहले वाले पार्ट में ये वाला निकाला था डेल फाई। बस अभी मैं क्या कर रहा हूँ पता है, डेल फाई की जगह पे डेल you निकाल रहा हूँ। सेम वही formula I del by del x, यहाँ पे फाई होता था, अब यहाँ पे यू हो जाएगा, यहाँ पे जे, यहाँ पे डेल you by क्या हो जाएगा दोस्तों डेल वाई, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों के, यहाँ पे डेल you by क्या आ जाएगा दोस्तों डेल जेड। ये अब देखो यहाँ पे क्या होगा डेल you. अब यहाँ पे दोस्तों देखो आई है, सेम वही, कुछ अलग नहीं होने वाला है। यहाँ पे इस पूरे को सॉल्व करो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, तो यहाँ पे एक्स का वन आएगा, तो यहाँ पे डायरेक्ट क्या आ जाएगा दोस्तों लॉग जेड। यहाँ पे दोस्तों ये कांस्टेंट है, इसका वन आएगा, और ये जेड है, ये भी कांस्टेंट है, और वन का इसका भी जीरो आएगा, प्लस जे। यहाँ पे देखो u को आप with respect to y solve करो, y जब सॉल्व करोगे तो इसमें y वाला टर्म नहीं जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, और यहाँ पे दोस्तों क्या आ जाएगा माइनस टू वाई।
और विथ रिस्पेक्ट टू जेड अगर आप सॉल्व करने जा रहे हो तो ये एक्स ऐसे ही रहेगा और लॉग जेड का क्या आएगा दोस्तों, वन बाय जेड, और बाकी का तो जीरो हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हमें कुछ पॉइंट्स दिए हैं, उस पॉइंट्स के हेल्प से ये पॉइंट निकालेंगे। वन वन वन, क्या दिया है दोस्तों, वन वन वन। अब अगर आप इसे सॉल्व करने जा रहे हो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, लॉग वन, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस टू, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, के, यहाँ पे वन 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 हो जाएगा। अब फाइनली अगर मैं इसे लिखूं तो मैं इसे लिखते टाइम लॉग वन जीरो होता है तो दोस्तों ये पूरा पार्ट जीरो हो जाएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस टू जे और प्लस के। और दोस्तों मैं इसे ही ए बार ले ले रहा हूँ, आप कंसिडर करो इसे ही क्या कंसिडर कर रहे हो, ए बार। सेम अब इसे सॉल्व करो, सेम यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे वी हो जाएगा। फॉर्मूला क्या हो जाएगा दोस्तों, I del by del x of v, del by del y by v and del by del z by v. आपने ले लिया। अब ये लेने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे आई, यहाँ पे देखो ये वाले पार्ट का विथ रिस्पेक्ट टू एक्स अगर आप सॉल्व करने जा रहे हो तो यहाँ पे क्या आएगा, टू एक्स वाई, ये तो जीरो हो जाएगा, प्लस जे अगर आप वाई ले रहे हो तो वाई वाला पार्ट यहाँ पे क्या आएगा, एक्स स्क्वायर, वाई का वन और ये तो जीरो हो जाएगा, प्लस अगर आप यहाँ पे जेड ले रहे हो, ये पूरा जीरो, ये जीरो और ये जेड का क्या आएगा वन। तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे पॉइंट कंसिडर करूँ तो one comma one comma one, तो देखो यहाँ पे अगर वन वन करोगे तो यहाँ पे फाइनली टू आएगा, यहाँ पे दोस्तों वन करोगे तो ये जे हो जाएगा और यहाँ पे वन के। तो ये पूरा का पूरा दोस्तों पीछे वाला पार्ट था, कुछ भी अलग नहीं था। लेक्चर नंबर फर्स्ट में ये सब चीज़ें मैंने आपको कराया है। अब यहाँ पे इस वाले पार्ट को दोस्तों, इस वाले पार्ट को मैं बी बार कंसिडर कर दे रहा हूँ। क्या कंसिडर कर दे रहा हूँ, बी बार। अब कभी भी अगर आपको एंगल्स निकालना है तो आप जो छोटी क्लास में मतलब इलेवेंथ या ट्वेल्थ क्लास में जो फॉर्मूला यूज करते थे सेम फॉर्मूला मैं यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। Cos theta which is equal to A bar B bar, ये दोनों का क्या लूंगा ऊपर डॉट प्रोडक्ट, और नीचे दोनों का क्या लूंगा दोस्तों मैग्नीट्यूड। सेम फॉर्मूले से मैं सॉल्व कराने वाला हूँ, कुछ अलग नहीं। अब दोस्तों यहाँ पे देखो जो ऊपर आया है ए वेक्टर है आपके पास, ए वेक्टर मतलब ये minus two J plus K, और यहाँ पे दोस्तों ये भी है आपके पास टू आई प्लस जे और प्लस के। अब यहाँ पे मैग्नीट्यूड ऑफ अगर आप ए बार निकालने जा रहे हो तो कितना आएगा दोस्तों, माइनस टू का स्क्वायर और वन का स्क्वायर, और मैग्नीट्यूड ऑफ बी निकालने जा रहे हो तो क्या आएगा, टू का स्क्वायर, वन का स्क्वायर और वन का स्क्वायर। अब दोस्तों फाइनली आपको इसको सॉल्व करना है तो किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे अगर आपको इसे सॉल्व करना है तो आप अपने प्यारे कैल्सी को ले लो। देखो नीचे वाले पार्ट को एक एक सॉल्व कर दे रहा हूँ, कैल्सी ऑन कर दो।
माइनस टू का स्क्वायर प्लस वन, तो अंडर रूट ऑफ फाइव, तो ये क्या आया दोस्तों अंडर रूट ऑफ फाइव। अब यहाँ पे अगर आप इस पार्ट को अगर सॉल्व करने जा रहे हो तो दोस्तों टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन का वन का स्क्वायर, तो अंडर रूट ऑफ सिक्स। ऊपर का अगर आप सॉल्व करने जा रहे हो तो देखो यहाँ पे आई वाला टर्म नहीं है, तो आई वाला टर्म नहीं है तो मतलब जीरो किससे मल्टीप्लाई होगा, यहाँ के आई से टू से। जे वाला टर्म है दोस्तों माइनस टू, माइनस टू किससे मल्टीप्लाई होगा दोस्तों वन से, एंड दोस्तों वन किससे मल्टीप्लाई होगा दोस्तों वन से। तो फाइनली यहाँ पे आंसर क्या आएगा ऊपर माइनस वन। तो इतना मैंने सॉल्व किया, यहाँ पे हमें कॉस थीटा का वैल्यू क्या मिल गया दोस्तों ये, और फाइनली मैं इससे थीटा निकाल सकता हूँ, then theta which is equal to क्या आएगा दोस्तों, कॉस वहां पे जाएगा तो इनवर्स हो जाएगा minus one under root of five under root of six. तो ये आपका यहाँ पे क्या आ गया दोस्तों फाइनल आंसर। आप आगे सॉल्व करना तो कर देना, पर फाइनल आंसर यहाँ तक भी आप लिख सकते हो। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको एंगल्स वाला कॉन्सेप्ट अब बहुत अच्छे समझ में, आप इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे आप सॉल्व करो। बट इसी के अंदर एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कांस्टेंट से रिलेटेड, वो क्वेश्चन भी हम सॉल्व करते हैं, देखते हैं कि उसे किस तरह सॉल्व करते हैं। चलते हैं दोस्तों वो क्वेश्चन लिखते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन को अगर आप चाहे कौन से भी यूनिवर्सिटी से हो, अगर आप इस क्वेश्चन को नहीं सॉल्व कर रहे हो तो मतलब बहुत बड़ा नुकसान होगा आपको। Find the constant A and B so that the surface, हमें कुछ दिया हुआ है दोस्तों। आगे क्या बोला है, will be orthogonal. जानबूझ के मैंने स्टार्टिंग में नहीं बताया ऑर्थोगोनल। ऑर्थोगोनल मतलब परपेंडिकुलर होता है दोस्तों टू दी सरफेस. एक और सरफेस दिया पॉइंट, मतलब यहाँ पे इनडायरेक्टली हमें परपेंडिकुलर दिया है, मतलब हमें एंगल 90 दिया है, मतलब ये एंगल का क्वेश्चन है। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले सर ने जो बोला था पहले वाले को आप यू ले लो, क्या आएगा दोस्तों A x square, A x square minus यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों बी वाई जेड, और ये वाला पार्ट इक्वल के यहाँ पे लोगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों minus A plus two X, ऐसे ही रखो ब्रैकेट में ही रखो। अब दोस्तों ये आपका यू हो गया, यहाँ पे हम जैसे हम दूसरा वाले पार्ट को हम v ले लेंगे, क्या आएगा दोस्तों four x square y plus z cube और माइनस फोर, ये फोर वहां पे जाएगा तो माइनस हो जाएगा। यहाँ पे हमने लिख दिया। अब ये लिखने के बाद दोस्तों क्या करना है, हमें समथिंग पॉइंट दिया। तो देखो आपको पता है कि पहले आप क्या करोगे, डेल you find out करोगे। डेल you क्या आएगा I, del U by del x J, del U by del Y plus K, del U by del Z. अब दोस्तों यहाँ पे ये आई ऐसी है, del U by del x अगर हम फाइंड आउट करने जाए तो किस तरह से फाइंड आउट करेंगे, ये पूरा का पूरा पार्ट है। विथ रिस्पेक्ट टू हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको एक्स सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू एक्स अगर मैं सॉल्व करूँ तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, टू एक्स आ जाएगा, टू, तो ये क्या हो जाएगा टू ए एक्स हो जाएगा।
और दोस्तों यहाँ पे ये x है ही नहीं तो जीरो हो जाएगा। और ये वाला अगर मैं पार्ट सॉल्व करूँ तो x का डेरिवेटिव वन और ये कांस्टेंट टर्म वैसे ही आएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा माइनस ए प्लस बी, पर मैं ब्रैकेट ओपन कर दे रहा हूँ तो माइनस ए माइनस टू इस तरह से। देखो ये मैंने ब्रैकेट ओपन कर दिया तो माइनस ए माइनस टू और ये x है उसके आगे अगर समझो टू एक्स होता तो हम x का डेरिवेटिव क्या लिखते वन और आगे का टू वैसे ही रखते, तो वैसे ही कांस्टेंट हम आगे रखा। देन यहाँ पे क्या है दोस्तों j, अब यहाँ पे डेल यू इसको with respect to y solve करो, ये तो जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, इसमें y है तो बस क्या आएगा बी जेड आएगा। और ये वाले पार्ट को with respect to z solve करो, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों माइनस बी वाई। अब यहाँ पे हमने पूरा का पूरा पार्ट दोस्तों सॉल्व कर दिया। अब ये सॉल्व करने के बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों पॉइंट्स पुट करेंगे। पॉइंट्स क्या है दोस्तों हमारा वन माइनस वन, देखो क्या है दोस्तों वन माइनस वन टू। अब यहाँ पे ये जो पॉइंट है देखो ये आई है, ये टू ए है, वन मतलब एक्स मतलब यहाँ पे एक्स का वैल्यू वन है, ये ए है, ये टू, यहाँ पे जे, यहाँ पे बी एस सी है, जेड कितना है दोस्तों टू है, तो ये क्या हो जाएगा टू टू बी आ जाएगा, और ये के वाई कितना है दोस्तों माइनस वन है, अगर माइनस वन यहाँ पे आएगा तो माइनस माइनस प्लस बी हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे इनडायरेक्टली अगर मैं इसे लिखूँ तो यहाँ पे देखो ये टू ए माइनस ए कितना हो जाएगा ए माइनस टू, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों जे, जे के आगे का हो जाएगा माइनस माइनस टू बी, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों के, और यहाँ पे क्या आएगा बी। तो फाइनली ये हमें डेल यू का वैल्यू मिल गया। अब डेल यू का वैल्यू मिल गया तो दोस्तों आपको पता है कि आप इसे, इसे ही आप क्या कंसिडर करते हो ए बार। अब ये पूरा का पूरा आपका हो गया पार्ट। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद दोस्तों आप क्या करोगे ये पार्ट निकालोगे। तो यहाँ पे डेल we है, तो यहाँ पे I del V by del x, J del V by del y, K del V by del z. अब यहाँ पे देखो अगर आपको इसको सॉल्व करना है तो देखो ये आई है दोस्तों del V by del x मतलब इसको with respect to x solve करो तो यहाँ पे टू एक्स आ जाएगा। टू एक्स को एट से फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो दोस्तों एट एक्स वाई और ये पूरा जीरो। देन दोस्तों विथ रिस्पेक्ट टू वाई अगर सॉल्व करते हो तो ये दोनों जीरो, यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों फोर एक्स स्क्वायर। और विथ रिस्पेक्ट टू अगर आप जेड सॉल्व करते हो तो दोस्तों ये दोनों जीरो, यहाँ पे क्या आएगा थ्री जेड स्क्वायर। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पे वैल्यूज पुट करूँ, वैल्यूज जो भी मुझे दिया है यहाँ पे वन माइनस वन, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों देखो एट है, एक्स का वैल्यू वन, वाई का वैल्यू माइनस वन, तो फाइनली यहाँ पे माइनस वन लिखो, one into minus one minus one होगा।
अब दोस्तों प्लस जे यहाँ पे फोर इंटू एक्स का वैल्यू कितना है दोस्तों, वन है। अब यहाँ पे नेक्स्ट के और z का वैल्यू कितना है, टू है, टू का स्क्वायर फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व। डायरेक्ट लिख रहा हूँ दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान रखना। तो यहाँ पे डेल्टा भी यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, माइनस एट, तो इसको अच्छे से लिख दूँ, माइनस एट आई, यहाँ पे प्लस फोर जे और प्लस ट्वेल्व के। अब ये पूरा का पूरा पार्ट भी आपका हो गया। अब यहाँ पे इस वाले पार्ट को दोस्तों आप क्या कंसिडर करोगे, इस वाले पार्ट को इसे आप बी कंसिडर करोगे। आपको यहाँ पे वेक्टर बी भी पता चल गया और यहाँ पे वेक्टर ए भी पता चल गया। आपको क्या बोला है कि ये वाला, ये वाला कैसे ऑर्थोगोनल है, इसके बीच का एंगल क्या है, the surface is orthogonal to this surface. तो मतलब यहाँ पे आपको बोला है vector A and vector B are orthogonal, orthogonal to each other. मतलब ऑर्थोगोनल टू ईच अदर है मतलब दोनों के बीच में 90 का एंगल। अगर दोनों के बीच में 90 का एंगल है मतलब उसका डॉट प्रोडक्ट दोस्तों जीरो होता है, ये चीज याद रखना। मतलब दोनों का 90 का एंगल है मतलब ये आप एंगल वाला फॉर्मूला ले सकते हो, cos theta A dot B dot magnitude of A magnitude of B. अगर समझो यहाँ पे एंगल 90 है, कॉस 90 क्या होगा दोस्तों जीरो, ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो ये पूरा टर्म यहाँ पे आके जीरो हो जाएगा। तो A dot A bar dot B bar which is equal to zero, ये वाला फॉर्मूला यहाँ से बनेगा। तो आप याद रखना कभी भी अगर ऑर्थोगोनल है तो यहाँ पे दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या आएगा दोस्तों, जीरो आएगा, ये आपको पता होना चाहिए। अब ए का वैल्यू क्या है दोस्तों, जो भी ए का वैल्यू है, ए का आपको इसमें से कौन सा वाला वैल्यू रखना है दोस्तों, आप पहले ए पूरा का पूरा लिखो, बी पूरा का पूरा लिखो, फिर दोनों का डॉट निकालो। मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूँ। ए के आगे, ए के साथ क्या है दोस्तों, ए माइनस टू, ये इसमें आई के आगे क्या है दोस्तों, माइनस एट, माइनस एट से मल्टीप्लाई होगा, प्लस यहाँ पे जे के आगे क्या है दोस्तों, माइनस टू बी, यहाँ पे जे के आगे क्या है दोस्तों, फोर, यहाँ पे के के आगे क्या है दोस्तों, बी, यहाँ पे क्या है दोस्तों, twelve, which is equal to zero. अब अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो किस तरह से सॉल्व होगा दोस्तों, यहाँ पे देखो अगर ये अंदर मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, minus eight A minus minus plus sixteen, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस एट बी, और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों twelve B which is equal to zero. Then minus eight A और प्लस सिक्सटीन, और ये प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों plus four B equal to यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों जीरो। और अगर मैं इसे लिखूँ तो minus eight A plus four B equal to minus sixteen, sixteen वहाँ पे गया। पूरा इक्वेशन अगर मैं फोर से डिवाइड कर दूँ तो ये क्या हो जाएगा टू ए, ये बी और ये दोस्तों कितना हो जाएगा फोर।
तो फाइनली हमें यहाँ पे एक इक्वेशन मिला। अब एक इक्वेशन जो भी आपको यहाँ पे मिला हुआ है दोस्तों, अब यहाँ पे जो भी इक्वेशन आपको मिला है दोस्तों ए और बी के टर्म में मिला है, मतलब यहाँ पे आपको एक और इक्वेशन चाहिए। कभी भी अगर किसी भी अननोन को आपको सॉल्व करना है तो आपके पास दो इक्वेशंस होने चाहिए, मतलब यहाँ पे आपको एक और इक्वेशन चाहिए। और दोस्तों वो इक्वेशन अपने को मिलेगा कैसे, तो आपको क्या करना है, इसमें से देखो पहले वाले इक्वेशन में ए बी है कि दूसरे वाले में, पहले वाले में दोस्तों ए बी दोनों है, दूसरे वाले में ओनली ए है, ए भी नहीं है दूसरे वाले में, मतलब ए बी आपको पहले वाले इक्वेशन में है। तो ये वाला पॉइंट आप पहले वाले इक्वेशन में पुट कर दो तो आपको एक इक्वेशन वहाँ से मिल जाएगा। तो, तो दोस्तों अब हम वैल्यू पुटअप करते हैं, देखते हैं कि किस तरह से इस वैल्यू को पुटअप करना है। तो यहाँ पे देखो हमारा जो भी इक्वेशन है a x square minus b y z equal to a plus two और यहाँ पे क्या है दोस्तों एक्स। हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, ये वाला वैल्यू पुटअप करेंगे तो यहाँ पे ए है, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन, यहाँ पे क्या है बी है, यहाँ पे क्या आएगा माइनस वन, जेड क्या आएगा दोस्तों two, a plus two, x का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों वन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ए, यहाँ पे माइनस माइनस बी, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू बी, यहाँ पे a plus two, a a cancel हो गया, देन टू बी, देखो ये ए ए कैंसिल हो जाएगा, two b equal to two, then b equal to दोस्तों कितना है वन। अब बी का वैल्यू आ गया तो दोस्तों आपको क्या करना है, ये सेम टू सेम वैल्यू आपको इस वाले इक्वेशन में पुट कर देना है और यहाँ से आपको ए का वैल्यू मिल जाएगा। तो देखो यहाँ पे मैं इक्वेशन नंबर इसको फर्स्ट दे रहा हूँ, put b equal to one in equation one, आपको यहाँ पे क्या करना है पुट करना है। अब इक्वेशन वन में जैसे ही आप पुट करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों माइनस टू ए, यहाँ पे one minus four, then minus two a minus four minus one, minus two a minus five, then two a equal to five, then a equal to क्या आएगा दोस्तों फाइव बाई टू। तो यहाँ पे हमें ए का वैल्यू भी मिल गया और बी का वैल्यू भी है दोस्तों हमारे पास। तो अब यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा टेंशन क्या हो गया दोस्तों, खत्म हो गया और ये क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब दोस्तों यहाँ पे प्रूफ वाले क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ। अगर आप ये प्रूफ वाले क्वेश्चन को अगर अच्छे से ध्यान से अगर आप अच्छे से समझ लोगे तो आप इस तरह के बुक में बहुत सारे प्रूफ्स हैं जिससे आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को पहले हम समझने की कोशिश कर रहे हैं और ये प्रूफ इनडायरेक्टली आपको याद भी होना चाहिए, इसका डायरेक्ट आपको फॉर्मूला भी याद होना चाहिए, डेल एफ आर का जो फॉर्मूला है वो आपको डायरेक्ट भी याद होना चाहिए। तो देखो इसमें आर वाला एक टर्म दिख रहा है, तो मैं सबसे पहले आर वेक्टर को क्या कंसिडर करूंगा, X I plus Y J और प्लस जेड के। ये तो सभी को पता होगा कि मैं इसे क्या करूंगा, कंसिडर करूंगा। आर वेक्टर मैंने कंसिडर किया। अब यहाँ पे अगर सपोज मैं इस आर वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालने जाता हूँ, मैग्नीट्यूड ऑफ आर वेक्टर क्या आएगा दोस्तों, अंडर रूट ऑफ क्या आएगा, एक्स का स्क्वायर मैं लूंगा, वाई का स्क्वायर लूंगा और क्या लूंगा दोस्तों, जेड का स्क्वायर। और फाइनली ये मैग्नीट्यूड ऑफ आर मतलब आर है, तो अंडर रूट ऑफ क्या आएगा, x square plus y square plus z square. अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर करूंगा तो ये आर स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ का रूट गायब हो जाएगा, x square plus y square plus z square. तो यहाँ तक का पार्ट आपको बहुत अच्छे समझ में आया। अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, इसे पार्शियली डिफ्रेंशिएट करूंगा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। अब मैं इसे partially differentiate with respect to x करूंगा, यहाँ पे लिख देना partially differentiate with respect to x. तो दोस्तों यहाँ पे देखो ये एक्स एक्स का क्या हो जाएगा दोस्तों, टू एक्स आ जाएगा, वाई जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट है, जेड जीरो हो जाएगा। बट यहाँ पे आर का ही ये अलग अलग फंक्शन है, तो आर को आप जीरो मत रखना, आर को आपको डिफ्रेंशिएट करना है जैसे आप नॉर्मल डेरिवेटिव डिफ्रेंशिएट करते हो। तो जैसे अगर समझो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे आर स्क्वायर है, तो आप अगर समझो यहाँ पे एक्स स्क्वायर होता तो आप क्या लिखते हैं टू एक्स, तो वैसे आर स्क्वायर है तो आप क्या लिखोगे दोस्तों टू आर. बट यहाँ पे आर बैड फंक्शन है तो आप फिर से क्या लिखोगे del by del x of, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों बैड फंक्शन डेल आर। तो इस तरह से आपने ये पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व किया। याद रखना देखो ये पार्शियली सॉल्व कर रहा हो तो ये एक्स स्क्वायर का टू एक्स, ये दोनों जीरो, बट इसको जीरो मत करना, इसको नॉर्मल जैसे सॉल्व करते हो वैसे ही सॉल्व करना। जैसे एक्स स्क्वायर है वैसे आर स्क्वायर है, तो यहाँ पे क्या है टू आर, पर यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हम partially differentiate with respect to हम क्या कर रहे हैं दोस्तों एक्स, इसलिए यहाँ पे क्या आएगा टू आर, और फिर हम उसका फिर से डेरिवेटिव लिखेंगे। यहाँ पे जो पार्ट है उसका हम फिर से डेरिवेटिव लेंगे। अब फाइनली क्या हो जाएगा दोस्तों, ये देखो ये टू और two cancel, then del R by del x which is equal to x by R. अब यहाँ पे आपको del R by del x मिल गया। सिमिलरली अब देखो दोस्तों इसे आपको फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, बार बार फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। अब वैसे ही आप del R by del y निकाल सकते हो। अब देखो यहाँ पे एक्स बाय आर है तो यहाँ पे क्या आएगा वाई बाय आर. सेम ऐसे ही आप del R by del z निकाल सकते हो, वहां पे क्या आएगा दोस्तों जेड बाय आर. अब यहाँ पे आपने ये सभी टर्म्स को क्या कर दिया दोस्तों, फाइंड आउट कर दिया। अब आपको क्या करना है, देखो सभी चीजें आपने फाइंड आउट कर दिया है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, प्लीज ध्यान से अच्छे से आपको समझना है। अब आपने, आपको पता है दोस्तों इसका फॉर्मूला क्या है डेल फाई का, आई यहाँ पे क्या आएगा del by del x of, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फाई, यहाँ J del phi by del y, K del phi by del z. अब दोस्तों यहाँ पे ये फाई की जगह पे, क्योंकि यहाँ पे एफ आर का टर्म चल रहा है दोस्तों, देखो फाई की जगह पे एफ आर है तो मैं यहाँ पे एफ आर लिख दे रहा हूँ, तो यहाँ पे देखो मैं एफ आर लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या आएगा आई, और यहाँ पे del phi by, del phi by, तो यहाँ पे ये फाई की जगह पे डेल, अ, एफ आर लिखूंगा तो यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों एफ आर, तो यहाँ पे भी देखो मैं एफ आर लिख रहा हूँ, यहाँ पे भी जे है, यहाँ पे भी डेल बाय डेल वाई, यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों एफ आर, यहाँ पे के है, यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों डेल बाय डेल जेड, यहाँ पे भी क्या आएगा दोस्तों एफ आर। अब आप अगर इसे सॉल्व करने जा रहे हो, देखो यहाँ पे प्लीज ध्यान से अच्छे से देखना। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों आपको इस वाले पार्ट का डेरिवेटिव निकालना है। मैं आपको एक सिंपल सा डेरिवेटिव बता रहा हूँ। अगर समझो ये del by del x of sine x square plus one है, आप इसका डेरिवेटिव कैसे निकालोगे, पार्शियली डिफ्रेंशिएट करोगे तो देखो साइन है, साइन का आप क्या लिखोगे cos x square plus one लिखोगे आप। बट दोस्तों साइन का डेरिवेटिव क्या होना चाहिए था, कॉस होना चाहिए था। कॉस तो यहाँ पे साइन का डेरिवेटिव कॉस, साइन का डेरिवेटिव कॉस एक्स होना चाहिए था, एक्स आना चाहिए था, बट वहां पे एक्स स्क्वायर प्लस वन आया तो वो क्या हो जाएगा दोस्तों बैड फंक्शन। आप फिर से क्या करोगे del by डेल एक्स ऑफ ये जो बैड फंक्शन आया है वो वाला अंदर वाला पार्ट फिर से आप लिखोगे। इस तरह से हम डेरिवेटिव सॉल्व करते हैं। शायद आपको नहीं दिख रहा होगा, अभी दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे भी सेम इसी तरह से जाएंगे। देखो मैं del by del x of यहाँ पे मैं सॉल्व कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे, यहाँ पे देखो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है और यहाँ पे भी ये आर के टर्म में, तो उससे आप जीरो मत कंसिडर कर देना, समझ जाओ कि जैसे यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एक्स होना चाहिए था पर क्या है एक्स स्क्वायर है। तो आप क्या करोगे, फिर सबसे पहले आपने क्या किया था, साइन का डेरिवेटिव लिखा, तो आपने जो दिया है उसका आप सबसे पहले डेरिवेटिव लिख दो। तो एफ का डेरिवेटिव, एफ आर का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों, एफ डैश आर। और दोस्तों उसके बाद हम क्या करते हैं, ये बैड फंक्शन है तो हम क्या करते हैं दोस्तों, जो अंदर वाला पार्ट है उसका हम डेरिवेटिव लिखते हैं। तो यहाँ पे अंदर क्या था दोस्तों, आर। जैसे मैंने ये देखो ये वाला पार्ट किया था ना आर स्क्वायर का टू are, फिर हम ये बैड फंक्शन था तो आर का फिर से डेरिवेटिव निकाला, तो वैसे ही है। और सेम यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, आई, सेम यहाँ पे एफ डैश आर, यहाँ पे डेल बाय डेल वाई, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, जे। सेम यहाँ पे दोस्तों F dash R del by del Z, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, आर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, ये। अब ये होने के बाद आपको क्या करना है, ये वाले पार्ट को थोड़ा अच्छे से देखना। मैं चाहता तो बिना एक्सप्लेन किए मैं फटाफट सॉल्व कर देता, पर मैं चाहता हूँ कि सभी बच्चों को समझ में आए। अब दोस्तों ये देखो, ये यहाँ पे मैं अगर देखूं तो इसमें से मैं इस वाले पार्ट को बाहर ले सकता हूँ, अंदर del R by del x है, यहाँ से भी ये वाला पार्ट गया तो del R by del Y है, और यहाँ पे भी del R by del Z है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये देखो ये वाला पार्ट आपका यहाँ पे del R by del x क्या है दोस्तों, del R by del x क्या है आपका x by R, del R by del Y क्या है दोस्तों, वाई बाय are, और डेल आर बाय क्या है दोस्तों, जेड बाय आर. अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप इसे सॉल्व करने जा रहे हो किस तरह से आप लिखोगे, देखो नीचे का आर टर्म है उसको आप वन टाइम लिख दो, ऊपर क्या आ जाएगा x I plus y j plus z k. अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखते हो तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, एफ डैश आर। हाँ, अब देखो ये नीचे वाला आर है तो वो ऐसे ही नीचे आएगा, नीचे वाला आर है वैसे ही नीचे आएगा। और आपको पता है ये वाला जो टर्म है x I y j plus z k, तो देखो मैं अब इसे कैसे लिख सकता हूँ, एफ डैश आर, नीचे क्या है दोस्तों आर, और ये क्या है दोस्तों आर बार है, आपने स्टार्टिंग में ही कंसिडर किया है आर बार। तो दोस्तों इनडायरेक्टली जो आपको चाहिए था, देखो आपको यही चाहिए था ना, F dash R, R vector upon R, तो देखो जो आपको चाहिए था वो मिल गया, F dash R, R vector upon R, R चाहिए तो आप उसके नीचे लिख दो। तो इस तरह से दोस्तों हमने यहाँ पे पूरा का पूरा प्रूफ कर दिया। ये वाला भी क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चंस भी समझाना बहुत जरूरी है। मैंने बोला कि मेरा वीडियो इसलिए आपको बहुत पसंद आएगा कि इस तरह की चीजें भी हमें सॉल्व करना है। अब दोस्तों एक और प्रूफ लेकर आया हूँ, एक और प्रूफ हम सॉल्व करते हैं। तो लगभग अब प्रूफ वाली चीजें अब आपको समझ में आने लगेगी। तो बुक में कोई भी अगर प्रूफ का पार्ट दिया है तो आप आराम से सॉल्व कर लोगे। एक और क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं।
तो दोस्तों हमारे स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। अब देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है, देखो यहाँ पे डेल है, यहाँ पे आर रेस टू एन है, यहाँ पे एन है, R raise to n minus two है और आर बार। फाइनली यही हमें प्रूफ करना है। अब दोस्तों ये अगर आपको प्रूफ करना है तो आपको एक प्रूफ ऑलरेडी पहले जो आपको पता था, आपने इसके पहले सॉल्व किया है एफ ऑफ आर का, तो इसका आपको फॉर्मूला पता है एफ डैश आर, और यहाँ पे क्या था दोस्तों आर बार अपॉन नीचे क्या था आर था। इस तरह से ये वाला आपने ऑलरेडी सॉल्व किया है थोड़ी देर पहले। देखो ये वाला, देखो आपको F dash R bar upon R, ये देखो ये, तो ये वाला प्रूफ का आंसर आपको याद होना चाहिए अगर आप इसे सॉल्व कर रहे हो। आप वैसे तो उस वाले मेथड से भी इसे ला सकते हो, बट ये वाला थोड़ा सिंपल है। अगर आप दोनों ही इक्वेशन को कंपेयर करोगे तो आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे डेल के बाद क्या है आर एन, यहाँ पे डेल के बाद क्या है दोस्तों एफ आर, तो एफ आर है तो ये वैसे ही यहाँ पे डेल के बाद क्या कौन सा है दोस्तों आर एन। तो अगर मैं कंपेयर करूँ तो ये वाले पार्ट को मैं इससे इक्वल बता सकता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एफ आर इक्वल टू मैंने क्या लिया दोस्तों आर एन। अब यहाँ पे एफ आर इक्वल टू मैंने आर एन कंसिडर किया, तो मैं अगर देखो इसे डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, अगर मैं इसे डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ, इसका डेरिवेटिव निकाल रहा हूँ विथ रिस्पेक्ट टू आर, तो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा एन एक्स, एक्स मतलब यहाँ पे आर है और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों n minus one, x raise to n minus one वाला फॉर्मूला, एन यहाँ पे एक्स जो भी वैल्यू है और एन माइनस वन, और विथ रिस्पेक्ट टू आर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब दोस्तों मैं क्या कर रहा हूँ, देखो मेरा ये इक्वेशन फर्स्ट है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, put above value in equation first. First में मैं ये वैल्यूज क्या कर रहा हूँ दोस्तों पुट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा del F of R which is equal to, यहाँ पे दोस्तों क्या है एफ डैश आर, यहाँ पे हाँ देखो एफ डैश आर की जगह पे ये वैल्यू पुट कर रहा हूँ, तो दोस्तों यहाँ पे देखो एफ डैश आर है, यहाँ पे क्या आएगा N R N minus one, देखो यहाँ पे एफ डैश आर था, यहाँ पे ये वैल्यू पुट कर दिया और बाजू में क्या बचा है दोस्तों आर वेक्टर और नीचे आर है। अब दोस्तों अगर मुझे इसे सॉल्व करना है तो मैं किस तरह से सॉल्व कर सकता हूँ, प्लीज ध्यान देना। अब दोस्तों देखो ये एन है, ये ये है और ये आर है, इसको मैं इधर लिख रहा हूँ, इसके ऊपर कुछ नहीं है तो वन है, और ये आर वेक्टर ऐसे ही रख रहा हूँ। तो दोस्तों एन है, ये है और ये आर का ये वन ऊपर जाएगा तो दोस्तों माइनस वन हो जाएगा। कैसे मैंने किया, इंडाइसिस का रूल, देखो ये इंडाइसिस का रूल है, यहाँ पे ए वन टाइम लिखूंगा तो एम माइनस एन, तो वैसे यहाँ पे एन माइनस वन है, ये माइनस वन जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा, और दोस्तों यहाँ पे क्या आर वेक्टर, तो फाइनली यहाँ पे एन आर एन माइनस यहाँ पे टू और यहाँ पे दोस्तों क्या हुआ आर वेक्टर, और यहाँ पे दोस्तों डेल है और ये क्या है दोस्तों एफ ऑफ आर। और आपको पता है कि हमारा जो एफ ऑफ आर है हमने किसको कंसिडर किया आर एन को, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा आर एन लिखूंगा और यहाँ पे एन, यहाँ पे एन माइनस टू और यहाँ पे एन बार। तो फाइनली जो हमें प्रूफ करना था वो हमें मिल गया। आप चेक कर लेना कि आपको यही प्रूफ करना था। देखो del R raise to N, देखो N R raise to N minus two और आर बार।
तो ये भी हमने कवर कर दिया। अब इसके बाद वाला लेक्चर दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो प्लीज नीचे कमेंट करना कि सर जल्दी से नेक्स्ट पार्ट लेकर आओ, और नेक्स्ट पार्ट आपको जल्दी ही मिलने वाला है, जिसके अंदर हम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर की ओर और, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।